नमस्कार दोसों आप शुबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मकर राशी के बारे में अगर आपकी भी राशी मकर है तो दोसों आज के इस वीडियो को बिलकुल भी मिशना करें और शुरूश लेकर अंत तक जरूर देखें तो चली दोसों बात करते हैं चब से पहले दोसों हम आप शुभी को यह बात बता दे कि दोसों आज के इस वीडियो में हम जो बताने वाले हैं दोसों पूरे यूट्यूब पर या पिर पूरे सोशल मीडिया पर आप बिल्कुल भी नहीं शुने होंगे जो दोसों हम आप शुभी को बता दे कि हम आपके राशी के 35 एशी गुनों के बारे में बताने वाले हैं जिने शुन कर आप दंग रह जाएंगे दोसों आपने अक्षर यूट्यूब पर 10 गुन 15 गुन 20 गुन 25 गुन या फिर 13 गुन वाले वीडियो देखे होंगे लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके राशी के 35 गुनों के बारे में बात करने वाले हैं जिने शुन कर आपके हो सुड़ जाएंगे ये दोसों आपके जीवन से जुड़े हर एक बातों के बारे में बात करने वाले हैं हर एक चीजों के इस वीडियो में बात करने वाले हैं जिने शुन कर आप भी कहेंगे कि हाँ ये तो हमारे जीवन काल पर हो रहे है जे दोसों और इनका शमधान क्या है इनने शबी के बारे में आपको इस वीडियो में मिलेगा कि आपकी जुनकाल में आकिर दुख परिश्यानिया क्यों आ रही है किसकी वज़ा से आ रही है और इनका शमाधान क्या होगा केशिए आप अपने जुनकाल को बहुत देशुंदर और श्वक्स बनाश रोगते हैं प पहले दोस्तों जो भी शिव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरू करें और कमेंड बॉक्स में सच्चे शिदैशे जय शिव लिख दें बगवान महाकाल का सच्चे शिव संकर का आपको शीधा शिरबात प्रापत होगा तो नहीं शमझते नमर दुश्रा आपके अंदर चल और कपट देखने को नहीं मिल सकता कभी कबारेशा होता है जो वेक्ति आपके शत चल भी करते हैं आप उन्हें माफ भी कर देते हैं नमर तिश्रा कि आप लोग धर में बहुत ही ज़्यादा आस्ता रखते हैं भक्ती बाप और आपको बहुत ज़्यादा विश्वास होता है नमर चार आपके राशी के जितने भी जाता के उनके अंदर कभी भी भेदभाव और लालच देखने को नहीं मिलते हैं आपके राशी के जातक कभी कभी भी किसी चीच की लालच नहीं करते हैं जो भगवान ने दिया है उस के धन दोलत को देखकर कि तरफ उनकी को बेंदा नहीं करते हैं आपकी राशी के जितने तक हैं हमेशा शुकी जीवर होती है लेकिन फिर वी आपकी जोन में हमेशा आप अपने कर्मों के नुशार अच्छे खुश्यां ढूंड़ी लेते हैं और दोस्तों आपकी कर्म के नुशार आपको शुबलता अवश ही मिलती है इसको प्रामति नम्मर शिक्ष गुनिया है कि आप लोग कभी भी बिना शो सबसे अच्छी आदत है और इन्हीं आदत के चलती आपको मान शमान भी प्राप्त होता है नम्मर शाथ आपकी राशी की जो भी जातक है आप लोग हमेशा पेटों के रोग और गुपतांगों के रोग शे परेशान होते हैं आपकी जुनकाल में हमेशा पेटों के रोग औ आपको परिशान करते रहते हैं नम्मर आठ आप शुन कर चौक जाएंगे कि आपको यह चिशकेश पता ज्यादोस्तों हम आपको बता दें कि आपके गुप्टांगों पर काले तिल का निशान अवशी देखने को मिलता है दोस्तों यकी नाए तो अजमा कर दिख लेना नम्म प्रश्व को एक शमाज समझते हैं निया की किलाब आवाज उठाने वाले आप लोग होते हैं यह जो भी फिशला करते हैं शही और शत्य करते हैं चाहें किसी को अच्छा लगे या पिर किसी को फ्राब नम्मर दर्श आपकी राश्य के जो जातक होते हैं वह हशुक बन जाता है हमेशा मस्ती बना जीवन आप जिना चाहते हैं चाहें कितना भी दुख आपके अंदर क्यों आज आए लेकिन आपके होटों पर हमेशा मुश्कान रहती है यहां देखा जाता है नम्मर 11 आप लोग बहुत ज़्यादा द्यालू और इमंदार होते हैं आपके द दुखों का शामना इसलिए करते हैं क्योंकि दोस्तों हमेशा आशा देखा गया है कि आप दूसरे के चकर में फंचाते हैं और बात में आपको पस्ता ना पड़ता है कभी कबार दूसरों के चलते तो आप बदनाम भी हो साते हैं दंड भी भरते हैं यह दोस्तों उनके चल और कुशलता पुरुकर राजनेती करते हैं किसी के कपट लेकर किसी के दिल को ठेश पहुँचा कर आपको भी राजनेती नहीं करते हैं बिल्कुली शाफ दिल से शाफ-शाफ मुह पर बोल देते हैं जया दोस्तों युद्धानती नंबर 14 गुनिया है कि आपको हमेशा बुर नमर 15 आप लोग हमेशा एसे इंसान से दुर रहना पशंद करते हैं जो गलत वहवार की व्यक्ति होते हैं जिनके अंदर गलत गुन होते हैं जो हमेशा बुरायों को ही शिक्षा समझते हैं अगर आप जान जाएं कि यह व्यक्ति चोर है उच्चा का है तो दोस्वों आप कता ही उनके शात रहना पशंद नहीं करते और उन्हें अप जल्द से जल अपने जिवनकाल से निकाल देते हैं नमर 16 आप लोग के उपर कितना भी बड़ा शंकट क्यों ना जाए आप लोग घपराते नहीं हैं आप लोग शिर्प लड़ना जानते हैं अपने कर्तब पर डटे रहते हैं और जो आप को चाहिए उन्हें हाशिल करकर ही चुड़ते हैं नमर 17 आप लोग लंबे चोड़े होते हैं चोड़े च्छाती चोड़े माते के आप इंसान होते हैं नमर 18 आप लोगों का देखना बोलना चलना उठना बिटना शब लोगों से अलग रहता है कारण इसी के उपर आप नजर उठाके देख ले तो उनके उपर अलग ही जादू साथ चल जाता है और वह आपके बारे में सोचने लगता है कि यह व्यक्ति कौन है नमर बीश आपके राशी के जातक हमेशा प्यार के और शम्मान की भूके होते हैं यदि कोई आपको कोई प्यार करते हैं तो आप खुशी से जूमने लगते हैं आपका दिल इसा करता है कि आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं नमर अकेश अक्षर इशा देखा गया है कि आप दुसरों के लिए बहुत ज़्यादा लकी शाबिद होते हैं अगर आप कीशी के भी शात यात्रा पर जाते हैं या पिर कोई कारिश ये बाहर जाते हैं तो उनका काम अवशी बन जाता है नमर वाईश आपकी राशी के जातक कभी भी अपने जिंदगी में दुसरों के दखल अंदाजी बरदाश नहीं कर सकते चाहे वो लब पार्णर से हो आपके घर परवार से हो या पिर दोस्ती रिस्तिदारों में हो आप कभी भी अपने शमश्याओं में किसी और को देखना नहीं चाहते किसी और कि दखल अंदाजी देखना पशन नहीं करते कितने सी बड़ी शी बड़ी समश्या हो आप अपने शेही उन्हें शमाप्त कर लेते हैं नमर तईश आपकी राशी के जातक इमंदार और मेहनती होते हैं आप लोग जो कहते हैं उन्हें पूरा करते हैं भले ही थोड़ा देर लगे लेकिन उन्हें पूरा ओश करते हैं नमर चोबिस आप लोग बहुत ही ज़्यादा त्यागी भी होते हैं किसी के लिए अपना टाइम अपना इमोशन देने के लिए त्यार रहते हैं आप दूसरों की भावनाओं को समझते हैं उनकी कदर करते है नमर पचीज आपकी राशी की जो जातक है उनके अंदर यह देखा गया है कि टैलेंट कूट-कूट कर भरा होता है चाहे वो रायनेती हो या पिर शिक्षा का कोई भी छेतर हो आप हर छेतर में अपना विजय का जंदा गारते हैं जया दोस्तों और बहुती बड़ा मुकाम भी हाशिल करते हैं नमर छबीर आप कितने भी बड़े क्यों न हो जाए आपके अंदर बचपन का भोलापन अवशी देखने को मिलते हैं और इसी कारण लोग भी आपका फाइदा उठाते रहते हैं जया दोस्तों तो आप अपने जियोनकाल में इनका पदलाव करने की चाह करते हैं तो आप भी अपने शमाज को देखते हुए अपने नजरिया अपने धंग को अवशी बदलें नमर अठाईश आपके अंदर एक एशागून है जो शबसे अलग और शबसे अच्छी है कि आप कभी भी किशे के अंदर काम करना ने चाहते अपना एक अलग ही अस्ति तयार करना चाहते हैं जियां दोस्तों नमर 29 आपके राशी के जितने भी जातक है कभी भी अपना अपमान बरदाश नहीं कर सकते हैं नुक्षान बरदाश कर सकते हैं कोई आपको पेशा धन बैमानी कर लिए आप वो भी बरदाश कर सकते हैं लेकिन अगर आपका अपमान ह हो जाए तो आप वह कता ही बरदाश नहीं कर सकते नमर तीश आपके राशी के जितने भी जातक है अपने परिवार वालों से बहुत ही ज़्यादा प्रेम करते हैं परिवार में कोई भी शंकर आजाए आप कहीं भी हो दोड़कर घराते हैं आपके अंदर घबराहट सिचा जा टूटे कि दिल में आपके लिए कोई शक ना पैदा हो कोई आपके बुराई ना करता हो आप इनके लिए बहुत ज़ादा दरते भी हैं नमर 32, शबसे बड़ा गुन आपके अंदर देखा गया है कि आप लोग जल्दी किशी को उपर बिश्वास नहीं करते, जब तक आपका दिल कोई अगला व्यक्ती जीत नहीं लेता, आपकी हर एक बात सटिक ना बेट जाए, तब तक आप किशी को उपर बिश्वास नहीं करत लेते ही, अपना काम कैसे किसी और से निकल वाना हो, यह आपके अंदर बहुत बड़ा गुन होता है, आपनी मीठी बोलिशी अपने मीठी वैवार से, आप उनसे अपना काम अवर्शी निकल वा लेते हैं, यह गुन आपके लिए बहुत ज़्यदा कारगर्शाबित होती है नमर 34, आपके राशी के जितने जातक हैं, चाहिए वो कुमारे हो, या फिर वो शादिश उदा हो, आपके जुनकाल में प्यार की कमी नहीं रहती, इनके जिवन में थोड़े शमे के बाद कोई ने कोई पार्टनर आही जाता है, शमे शमे पर शाड़िक शमंद भी बनते है लेकिन शादिश पहले तो एक बार शमंद अवश ही बनता है, नमर 35, आपके राशी के जितने भी शंतान होते हैं, ज्यादा तर पुत्री होते हैं, या बहुती ज्यादा अनुबाव करने के बाद देखने को मिला है, या दोस्तों, दोस्तों हमने 35 गुनों के बारे में बा पास है, उनसे दुखनी कमाने की चाह रखते हैं, और आगे कमाते जाते हैं, या आपकी जोन की सबसे बड़ी और सबसे अच्छी गुन हैं, जो कि आपको बहुती ज्यादा उलसायों तेकर लेकर जाते हैं, और लोग आपका नाम लेते हैं, इतियास में आपका नाम रचा जाता है और इसी की वज़ेशिव आप पूरी दुनिया पर सबीस की दिलों में राज करते हैं। तो दोस्तों आज का यह भवश्वानी आप सब्सक्राइब करें बेल बताईएगा। आप तक सब्ची पहले पहुँचे धन्यवाद